गल्तियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पत्री, चौथा अध्याय मैं यह कहता हूँ कि वारिस जब तक बालक है, यदिपी सब वस्तों का स्वामी है, तो भी उसमें और दास में कुछ भेद नहीं, परंतु पिता के ठराई हुए समय तक रक्षकों और भंडारियों के वश में रहता है, वैसे ही हम भी जब बालक थे, तो संसार की आदी के वश में होकर दास बने हुए थे, परंतु जब समय पूरा हुआ, तो परमेश्वर ने अपने पुत्र को भेजा, जो स्त्री से जन्मा और व्यवस्ता के आधीन उत्पन हुआ, ताकि व्यवस्ता के आधीनों को मोन लेकर छुडा ले, और हमको लेपालक होने का पद मिले और तुम जो पुत्र हो, इसलिए परमेश्वर ने अपने पुत्र के आत्मा को, जो हे अबबा, हे पिता कहकर पुकारता है, हमारे हिर्दे में भेजा है, इसलिए तु अब दास नहीं, परंतु पुत्र है, और जब पुत्र हुआ, तो परमेश्वर के द्वारा वारिस भी भला तब तो तुम परमेश्वर को न जानकर उनके दास थे जो सुभाव से परमेश्वर नहीं, पर अब जो तुम ने परमेश्वर को पहचान लिया, बरन परमेश्वर ने तुम को पहचाना, तो उन निर्बल और निकम्मी आदी शिक्षा की बातों की ओर क्यों फिरते हो, जिनके तुम दोबारा दास होना चाहते हो। तुम दिनों और महिनों और नियत समयों और वर्षों को मानते हो। मैं तुम्हारे विश्य में डड़ता हूँ। कहीं ऐसा न हो कि जो परिश्रम मैंने तुम्हारे लिए किया है व्यर्थ ठेरे। हे भाईयो मैं तुम से बिंती करता हूँ। तुम मेरे समान हो जाओ। क्योंकि मैं भी तुम्हारे समान हुआ हूँ। तुमने मेरा कुछ बिगाला नहीं। पर तुम जानते हो कि पहले पहल मैंने शरीर की निर्बलता के कारण तुम्हें सुसमचार सुनाया। और तुमने मे कि यदि हो सकता तो तुम अपनी आँखे भी निकाल कर मुझे दे दे तो क्या तुम से सच बोलने के कारण मैं तुम्हारा बैरी बन गया हूँ। हे मेरे बाल को जब तक तुम में मसी का रूप न बन जाए तब तक मैं तुम्हारे लिए फिर जच्चा किसी पिड़ाएं सहता हूँ। एक स्वतंत्र स्थ्री से परंतु जो दासी से हुआ वह शारिरी कृति से जन्मा और जो स्वतंत्र स्थ्री से हुआ वह प्रतिग्या के अनुसार जन्मा इन बातों में द्रश्टान्त है। एक तो सीना पहाड की जिस से दास ही उत्पन होते हैं और वह हाजिरा है। और हाजिरा मानो अरब का सीना पहाड है और आधुनिक यरुशलेम उसके तुल्ली है क्योंकि वह अपने बालकों समित दास्त्व में हैं। पर उपर की यरुशलेम स्वतंत्र है और वह हमारी माता है क्योंकि लिखा है कि हे बांज तु जो नहीं जनती आनंद कर तु जिसको पीड़ाएं नहीं उठती गला खोल कर जैजै कार कर क्योंकि त्यागी हुई की संतान सुहागिन की संतान से भी अधिक है। हे भाईयो हम इसहाक की नाई प्रतिग्या की संतान हैं और जैसा उस समय शरीर के अनुसार जन्मा हुआ आत्मा के अनुसार जन्मे हुए को सताता था वैसा ही अब भी होता है परंतु पवित्र शास्त्र क्या कहता है दासी और उसके पुत्र को निकाल दे क्योंकि दासी का पुत्र स्वतंत्र स्त्री के पुत्र के साथ उत्तराधिकारी नहीं होगा इसलिए हे भाईयो हम दासी के नहीं परंतु स्वतंत्र स्त्री की संतान है